आपके लिए 92 न्यूज लाया यूट्यूब पर एंटर्टेइन्मेंट, बेश्चुमा टॉक्शोज और फेवरिट विडियोज, अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद अब्रेट्स जानने के लिए बेल आइक आज हम पहुंच रहे हैं बनू, जी हाँ, बनू में गौमी इसमली की सिर्फ एक नशिस्त है, सुमाई इसमली की चार नशिस्ते हैं, लेकिन ये एक नशिस्त इस नहाँ से बहुत आहम है, क्यूंके यहां से पीटिया चैमेन इमरान खान भान, यह वह वह बहुत सीड है, ज काबिला होने जा रहा है, यह सीज्ट एममे के लिए इंत्याहाई आहम है, और पीटिया चैमेन इमरान खान चुके यहां से कांटेस्स कर रहे हैं, तो यह तो उनके लिए इज़त का मामला बच जुका है, तो यहां का इंतिखाब भी उतना ही मुश्किल होगा, बनू हम पह हैं, साथ ही आपको दिखाते हैं, कि मुख्तलिस स्यासी जमातों की जाने से किस तरह से क्यांपेइन की जा रही है, और एक और अहम बात आपको बता दें, कि हुख्परा जबाद मुस्लिमिक नून का, यहां से किसी भी निशिस पर एक भी उमीदवार नहीं है, तो चलिए म मैंने आपको बताए कि हम बनू में मौझू हैं, और यहां पर मुक्तलिस स्यासी जमातों की जो कैमपेइन है, वो कवर कर रही है, तो इस वक में मौझू हूँ, पाक्सान तहरी के इनसाफ के कैम्प में, यहां पर क्या गहमा गहमी है, वो भी आपको दिखाते हैं, और गो साथ का मुकाबला है, वो बड़ा मुश्किल है, क्यूंके उनका मुकाबला हो रहा है अकरम खान धृरानी से, जो के पशली बार भी यहां से जीते हैं, लग रही है, जई चूर जीत जाएंगे, यहां तो बहुत मुश्कल आठे एस वाज़ा तर आकोम्त भी बहुता हो तिया कि इस ने एकुम्त की और लोगों को बाद कि कभी है आईसा दो का कि हम इसलाम लाते हैं लेके लेके लेकिन इसलाम इदर लाता ने है हम फुद मुसलमान है वो इसलाम यह ने लाता है चाहिए लेकिन कौम के लिए सारे लोगों का पसान आचा कुछ और लोगों से भी बात करते हैं आप बताएं के खान साब में ऐसी क्या खास बात है कि आपको लगता कि बन्नू के जो लोग है उस वज़ा से उनको वोट देंगे और अकरम खान दुरानी को रिजेक्ट करेंगे और जो मलक पक्तुनियार खान है उनको वोट देंगे मलक पक्तुनियार को भी हम लोग वोट देता है वो इमरान हन को भी वोट देते है इमरान हन को इसलिए वोट देते है जो इदर महमान है वह के साथक्रा और अव हमद्राणि जो ध वह जितना अमेर लोग है वो पसंद करते हैं गरीब लोग कोई भी पसंद नहीं करते हैं ना हम अब उसके पीशे जाते वह जितना काम किय इदर फी ट्राइ वाला उन लोगों ने पूरा गरीब लोग के लिए हिरा वो ये कहते हैं कि मैंने तो यनिवर्सटी भी बनाई है, मैंने तो हास्पिटल भी बनाया, आप कह रहें कि उन्होंने गरीबों के लिए कुछ भी नहीं किया? वो यनिवर्सटी बना दिया उसने पूरा आदमी लोग को पाईसा का लिया, अच्छा, आपका सेहत कार्ड यहां पहुंच गया है, वो पहुंच गया, इसको यह नहीं है, यह जम्यात के, यह कंग्रस के, एपी परफाल्टी के, नुली के, वो सब को दिया, इसलिए इसलिए वो लीट पर जीतेगा, मालक बखतुनियार भी जीतेगा, जितना हम लोग आज भी वो मालक जारास खान, वो भी जम्यात से, उल्मा से है, ठीक है, तो मैं इन ही से बाफ करते हैं, अब जबेत और इमार इसलाम से है, आपने पाकसान तेरी के इंसाफ में शमूलेत इतियार क अब जो इनके कैंडिडेट हैं, हम उनसे भी बात कर लेते हैं, मलक पखतुर यार खाज साब हमारे साथ मौजूद हैं, असलाम अलेकूम सर, बहुत सारी उमीदे हैं इन लोगों की आप से, क्यूंके इनको लगता है कि गरीबों को लूटा गया और ये सिर्फ आप लोगों सकते हैं, तो आपके जहन में हैं कि कितनी एक्सपेक्टेशन जहन की आप से, शुकूर लामदल्ला, मैं तो सबसे पहले अपने बाईयों को जो यहां पे मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, आपकी बसातात से जो बाहर यहां से मुलकों में, मुकी में हमारे बाई मज़दूरी के हैं, मैं सबसे पहले शुकर गजारूं, उनकी उमीद जो नोंने मुझ से लगवाई है, इन्शाला मैं अल्ला की जात को हाजर नाजर जान कर ना कह सकता हूं कि अल्ला मुझे वह मुझे वह मोका दे कि इनके तौकियात और उनके मियारत में पुरा हुदूरी, आप से एक औ का चुना, जो के और मुझे भी हो सकता है, उनके लिए जीतना क्यूंके अकरम दुरानी साब का बड़ा वोट बैंक भी है यहां पे, तो आपको क्या लगता है, यह फैसला उन्हें ने खुद किया था, यह आप लोंने कहा और क्या यह गलत फैसला उन्हें कर लिया, खान सा का अवाम का फैसला, खान साब का फैसला था, और उसी फैसले की बन्याद पे, यहां पर आज बन्नो से वह election contest कर रहे हैं, हमें पूरी पूरी उमीद है, इन्शालला कि खान साब यहां से एक बारी अक्सरीय से, एक बारी लीड से, यहां से जीत कर जाएगा, और हमारी जो अ एक उमीदवार को वोट नहीं देते हैं जिसको पहले दिया होता है कि उसने काम नहीं कराया होते। वो किस चिसाबाद है? सभी. महां के मुकीम जो बंदे उन से इबाद है. एक सिकंट नहीं ते हैं. दोज़र दो से इनकी हकूमत थी. दोज़र दो से आज तक मैं बहार बार और हर जल्से में यह कहता हूँ. बगर एक बंदा इतने बड़े ओदे पे जिसमें वो चीफ मिनिस्टर भी रहा हो. अपोजिशन लीडर भी रहा हो. इनके लावा इनके पास MPS भी हो. इनके पास वेफाक में भी हकूमत हो. नीचे और ओपर की जीड़े और तासीर की गौर्मिट इनके पास हो. इनके पास MPS भी हो. और उस अलाके में फिर भी एक बंदा ट्रांस्फामर और प्रेशर पंप को मापीरा कर लोगों से किसी के कंदे से चादर उतार के पाउम में डालने से अगर वोड एक बंदा मांगते हैं तो इसको अगर आप सियासत ये खिद्मत का नाम दे सकते हैं तो ना तो मुझे इसी खिद्मत की ज़रू है तो ना मुझे एक ऐसी सियासत की ज़रू है. बंदे करते हैं किसी लिए इज़त के लिए और शुक्र राम देला इस खांदान को दुरानी खांदान को अल्ला ने ये आज तकी तो फिक नहीं जी अगर मैं इस लेवल पे पहुंच गया और पिर भी में ट्रांसवामर प्रेशर पंप की सियासत करता रहा एलेक्शन के दिनो में बतोर रिशवत किसी को ट्रांसवामर देता रहा किसी के पाऊं में चादर पेंक तरहा किसी की धाड़ी पकड़ता रहा ये कर रहे हैं आज बोटे और पिर भी मैं किसी किसी से जाके वोट मंगूँगा तो نہ तो मुझे एक एसी स्यासती जरौत thats और ना मुझे एसी कुर्शी की जरौत Thank you علा ना मुझे एक एसी फार्लिमेट की जरौत एं लोगों ने हमेशा एलेक्शन के दीनों में लोगों कोई प्रेशर पंप्स कैश पेमिंट्स शिंगल रोड्स इनकी रिश्वा दे के वोट लेते रहे हैं और पांच साल जब एलेक्शन गुजर जाते तो पिर ये लोग ना तो आप किसी के पास जाते हैं ना किसी के मसायल हर करते हैं ना किसी को जो गम्यशादी खुशी की यहां पर रिवाज यहां के बहुत ज़्यादे हैं वो नहीं करते हैं और शुक्र लाम दिल्ला हम जीते हैं या हारें इतनी हमारी है कि हमारी 90% आवाम में ये मगद्ध हमारी जरूर होगी पाकिस्तान तेरी के इनसाफ़की के वरकर और उमिद्वार चेर्में उनके लीडर्स उनकी स्यासी जमाते और स्यासी कार्गुनान होते हैं वो तो हमेशा ही अपने लीडर्स की तारीफ भी करते हैं उनके गुन बिगाते हैं और ये दावा भी करते हैं कि वोट भी डालेंगे इस सक्में बनू माजार में मौजूद हूं और यहां पर कुछ आम लोगों की भी राय ज गुल की खासी बीत कर दो राय जाताना किस कोवोट देना है एलेक्शन होने वाले कि मौन खान को आप किसको वोट दे रें मादा भी इंवर्षा अकरम थालता है या आकरम खान keंदानी अक्रम खान दुरानी को हॉज्ट को ठाक है उनको आप बोट दे रहे तरक्याताी मंसूबे निन भरायए उनकी उय्ट पड़ाएं। आप हिस्को वोट रहे भागा अप इमरान खान को देते हैं। सुभा Chief Sun Musiा को रा रही जा रहे गाप काम हिस्को ड़खा उबर थो प्यूटिता इसको वोट दे रहे हैं थीक आम लोगोंसे जब बात ही हो आपको सालां बड़ा मुश्किल काम आप लोग करते हैं वैसे हो ज्यादा है हम ब्यूटिअ कुमेट मिलेगे हमेरे तरह सभी नहीं किसी की जारी है और इस वक्त मेरे साथ मौझूद है साबिक वजीर आला साबिक विपाकी वजीर और अक्रम खान दुरानी साथ तो इस बात कर लेते हैं सर सबसे पहले तो ये बता देंगी किस तरह से कैमपेंग जा रही है इस पार आपके लिए कैमपेंग इस तरह से मुक्तलिफ है कि आप ही बता दे हमें तो समझ नहीं आ रहा कि पूरा खैबर पक्तूनखा छोड़के खान साब ने ये हलका क्यों चुना है उनको क्या लग रहा आपके आसान होगा उनके लिए सबसे पहले तो मैं आपको खुशाम देता हूं और यहां आपका जो आना है पुरे बनों के अवाम की तरह से आपके चैनल को और आपको खुशुसी तोर पर चुनकर आप एक खातून है और इतनी दूर से इतनी महनत आपने की है बाकी इमरा पुरी मनसुबबंदी है और वो यह है कि यहां पर उन्होंने 5 साल हकूमत की और 5 साल हकूमत बिल्कुल मगरिबी एजन्डे और उसके कल्चर के मताबेक है और यहां पर अफगानिस्तान में और बड़ी जंग हुई जिसमें अमरिका और मगरिब की तिंक टेंक का जो मनसु हुआ था, वो सो साल का था, लेकिन वो जंग तब्दील हो गई 18 साल में रुष्या खत्म हो गया, तो उन्होंने यह देखा कि हमारी तिंक टेंक जो है उसकी मनसुबबंदी या और उसकी जो रिपोर्ट है वो कभी फैल नहीं हुई, तो उन्होंने जब ताकी की तो दो ची का, कि यहां पर हमारी गेरत, और तक्वा, हाया, परदा, बहुत सी चीजें हमारे कल्चर मजब के साथ लगती है, तो फिर उन्होंने पाइं साल यहां पर, मैं पहले से भी कह रहा हूं, आज भी कह रहा हूं कि हकुमत उनको मिली नहीं दी गई थी, उस वकद भी इलेक्शन हमने चीता था, अभी वो देख रहे हैं कि बनु जो है, एक तो यह है कि जमियत उलम इसलाम का कड़ है, दुसरे आवाम की महबत है अपने उलमा के साथ और अपने बजर्गों के साथ, जिस बजर्गों में मेरा खंदान भी शामिल है, में भी शामिल हूं, एक अकीदत है, बल्कुल, आपके वालद साथ के साथ भी है, यहाँ, पूरे कौम की महबत और यह देखो ना, हमारे बाप दादा के नाम पे पूरे बनु की जो चीज़े हैं, वो अभी तक हैं, अभी वो टेस्ट कर रहा है, कि मगर्ब के कल्चर को लाने में, और इस ताजीब को खतम करने उस ताजीब को लाने में हम कितने परसंटेज गए हैं, तो बनु का जो टेस्ट आएगा, जितने वोट वो लेंगे, वो कहेंगे कि हमने मगर्बी कल्चर को इतना फरोग दिया है, लोगों की गेरत को इतना काम किया है, पर्दा हया के साथ हमने जो जग लड़ी है, वो इत उसे वो इबरतनाक होगी, इसका मतलब उन्होंने गलती कर ली यहां से, गलती तो हमेशा करते हैं, पहली गलती नहीं है, वो तो हफ़ते के बाद अपने गलती पे पिशमान होते हैं, एक हफ़ता में उसकी बात वागए होती नहीं है, और इसने जितने भी फैसले किये है, वो आमके फैसले किया साही करेंगे, वो भी इस तरह है कि मैं उस पे ज्यादा बात नहीं करना चाहता है, अच्छा से आप से ये भी सवाल पूछना है, सियासी एतबार से, क्योंके जब हकूमतें बनेंगी तो उसमें फिर इतिहात भी बनेंगे, मौलाना फज़ुर रहमान साब ने हामिद मीर साब को एक इंटर्वियू दिया है, और उसमें उन्हें ने काई कि अगर इमरान खान साब से भी के साथ बैठना पड़ा, ये इतिहात करना पड़ा तो वो भी मुम्किन है, तो इतनी सखत अन्कीत के बाद आप लोग उनके साथ बैठ पाएंगे, क्यों मैं मौला साब के गर में पहुंचा, इंटर्विख हो रही थी, फिर में निकला, मैंने सुनी भी नहीं हैं, लेकिन जो फासले उसके और हमारे दर्मियान हैं, वो बहुत ज़्यादा है, जो मैं मौला साब को करीब से जानता हूँ ना, चुंकि हमारी एकटी जिन्दे की ज़्यादा है, लेकिन मौला साब महबत का जवाब हमेशा देने की कोशश करते हैं, और हमिद्मीर साब के साथ उसका वईसे भी एक तालुक है, लेकिन मुझे जो अंदादा है, यहां पर इंशालला एमे में बर्यक्सरियत से आएगे, और फिर वो हमारी मजबूरी नहीं ह जो मेरी सियासी मेरा अपना तजरुबा है, और मैं इस आवाम को जो देख रहा हूँ, अभी तरकी में भी बहुत बड़ी तबदीली आईगी, और वही सोच यहां पर भी आई है, तो तरकी में जिस तरह तबदीली आई है, इंशालला यहां पर एमे में भी इसी सोच में अ हुकूमत आएगी कभी के बाकी लोगों को एमे में के साथ इतिहात करना पड़ी, इंशालला इस पर यही अंदाद है, इंशालला लोगों की बात होगी, वो हमारे साथ बेठेंगे, और उसमें हम चाइस करेंगे, किस को साथ लेगे, अचा एक इसके लिए आप लोगों को ही रखना होगा, अभी बुनेर में जो MMA के उमीद बार थे, उन्होंने मुस्लिम लिगनून के साथ अलाइंस मना लिए, इसी तरह से सुआत में भी हमने सुना कि मुस्लिम लिगनून को सपोर्ट करेंगे, लेकिन जो कैंडिडेट थे वहां पे उन्होंने इंकार कर दिया, हुआ ने का कि वहार सूरत इलेक्शन कांटेस करेंगे, तो आपस में इतिहाद है क्योंकि अभी तो इलेक्शन में नहीं हुआ, पहले सही थोड़े से एक्तिराफा, हमने कल MMA की स्प्रीम कौंसल का, चुँँके मैं में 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 हूँ, और कल मैं इसलामबाद में था, और हमन जमाते नजम परे चलती है और हमारी मज़बी जमाते जम नजम कियेद कि जो भी उसका कैंडियेट होगा, मजाज है कि वा किसी के साथ इत्याद कर बगिरे में मैगे. जम्येत अधुलम इसलमी फैसल 24-2 और हमने कल से नोटुस दिये हैं जहां से तोड़ी बहुत शिकायात आई है तो वो आप देखें कि हफ़ते के अंदर उन जमातों के रुकन भी नहीं होंगे उमें द्वार से चोड़ दें उसके रुकन भी नहीं होंगे आखर में हम आपका चुनके आपने जलसे में जाना है हमने आपका काफी वक्त ले लिया है सिर्फ आखर में कोई पैगाम देना चाहें मुखालिफीन को खास और पर जो आपके मुखालिफ इस साल के से लड़ रहे हैं खान साब उनको कोई आप मश्वरा देना चाहें या अपना जाइजा लिए तजर्बा है बैकी में लोगों को एक पेगाम देना चाहता हूँ कि ये दो तहजीबों का जंग है एक है मगर्ब की ताजीब और ये है यह हमें एशिया के दूसरा ये है कि ये उन कुवतों के अलाकार है जो यहां पर हमारे मुलक को हमेशा नुक्स काम देना चाहते हैं और यह उसका अलाकार है जब चाइना के वजिरादम और सदर आ रहे थे और उसने नो महीने धर ना दिया और जब कहीं भी डिवेलपमेंट आगे बढ़ती है तो उसके लोग स्टेप भी जाते हैं उसके लोग रोकाउट भी जाते हैं हम अपने आवाम के एजेंट है उसके साथ आप अपना राफ़ता भी न रखें और उसको तक्वियत भी नहीं दें ये मलक जो हमारा बना है उसमें हमारे अबाव अज़्दा की खून है बड़े तकलीफों के याजाद हुआ है मैं अपने खंदान वाप को बता दूँ जो मेरा दादा ये ख आजाद हुआ वापस है मेरी सारी जैदा अक्षन होई थी निलान होई थी मुझे पाकिस्तान के आईन और कानून ने अपनी जमीन नहीं दी चूंकि वह अंग्रेज के कानून के मताविक जबत हुई थी पिर हमारा यहां पर पश्टून का जर्गा है कल्चर है अपना रसम रिवाज है वो हम बेट गए और उस रसम रिवाज ने मुझे अपना जमीन भी वापस दी अपने गर भी वापस दी और कौम ने चंदा करके वो पैसे भी मेरे साथ पादा किये तो यहां पर उस वाकत हमारी जंग थी बरतानिया के उन अंग्रेजों के साथ और आज हमारी जंग है उसके दामाद के साथ तो जिसको हमने यहां से जिस तरीके से बेजा मेरे दादा ने हमने पकी रेपी ने पुरे पाकिस्तान के आवाम ने इंशाल्ला उसको दामाद को हम उसके गर में जरूर 25 जुलाई पे बन करके बोरी में और भीजवा देंगे चीक है बहुत बनु से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो सुबाई इसमली के उमीदवारे शाह मुहम्मद साथ वो इस वक्ताने साथ मौजूद है और बड़ी भरपूर कैमपेन उनकी जाने से चलाई जा रही है और रैली उनकी जा रही थी जलसे के लिए वो जा रही थी लेकिन हमने उ इंटी टूर चेनल कर शुकूरी है चीनल हमारी का पिन बहुत अच्छी जा रही है और इंशालला बनु को हम सावित करेंगे के बनु इटियाई की गड़ है और यहां से हमारा उमेदवार एने 35 के लिए इमरान खान बिल्कुर चेयर में तारीक इंसाफ है और इंशालला य मुझे याई की सुरत में अकरम्हान दुराने जो याई की तरफ से इस फिर गवनियत को हम खत्म करके दम लेंगे आईनी और कनूनी तरीके से अच्छा में मुहमद साब अभी आपने अकरम्हान दुरानी साब का नाम लिये तो हम लोग चूंके पूरा हलका कपर करें थे उ आप लोगों के इस पर क्या कहेंगे आप यह उसकी जो ड्रामे हैं जो मुखतलिफ मतारियों की तरह मुखतलिफ अन्फाज इसे मल करें यह मदारी का केल है मगरिबी आप मुझे यह बताए कि यह कोई मगरिबी ताजीब आपको नजर आ रही है यह वजिसे बन्नो की कल्चर सारी मौजूद है वो कहते हैं कि मगरिबी कल्चर को फिरुग दे रहा है इमरान खान उसके साथ और कोई रास्ता नहीं है लेकिन मैं उसको बताना चाहता हूं कि यह मकाबला मगरिबी कल्चर और मश्री की कल्चर का नहीं है हम सारे मश्रीगी कलचर के हैं ये मकाबला एक अफगानी और पकिस्तानी की है अमरान खान का तालो का यहाली से ही जो बन्नो की साफ का तासियल था और करम खान दुरानी का तालो का अफगानिस्तान से तो इसको हम इंशल्ला डिफीट करके घुलाम खान की बार्डर पर अर्श्टाफवगानी के मुखाना हुआ है। चले नारो का सहसला जारी ही है, हम आपसे यह भी पूछा चाहिए कि चुनके आपने बात की कि एक अफगानी और पाकिस्तानी का मुकाबला है, तो जब उनका हमने इंट्रिव्यू किया तो उन्होंने क्या कहा वो भी मैं आपको बता देती हैं, उन्होंने कहा कि मेरे वालद जो थे वो बरतानिया, राज, बरतानवी हकोमत के खिलाफ लड़े थे और अब हमारा मुकाबला जो उनकी अलफाज से बरतानिया के दामाद से ह है, ये कहा हो ने? वनके हदसाती तोर पर, MMA को होट में लिया, अफ़वानिस्तान की रियक्शन पर, वो चिफ मनीशर बनकी इससे पहले उसकी आठ कनल जमीन थी, यह कोई जादा नहीं था, उसका कोई तारीख नहीं है, उसके दादा को फकीर एपी ने जलावतन किया था, उसने यहां की जो उने यहां पर युनिवर्सरी बनाई, स्कूल्स बनाए, कैंसर हॉस्पिटल भी बनाया, हॉस्पिटल भी बनाया है, तो उसके बाद यकीन लोग उनको वोड़ देंगे और उने यह काई कि पहले तो मैं पचास हजार की लीड से जीता था, इस बार मैं एक लाग की लीड से नहीं बच सकते हैं, बहुत बनों के अवाम के हाकोग पर हमने हर दफ़ा डाका डाला और जबरदस्ती की यहां के इलिक्शन को उसने यह रगमाल बना दिया है, जो आज की चीफ मनिश्टर है निकराद, वो भी उसके रिश्टदार है, उसके लिए काम कर रहे हैं, यह एक ह नो आरब एकिस करोड़ नुवासी लाक रुपे के तरकिया ठीकाम किये, और हमने एक गरीब मनिश्टरी के पर वजूद भी यहां, सटेस्टाइस अरब के तरकिया ठीकाम किये, उसने कौँ साइसा कारणामा किया है, उसने बड़ी है, यह उसने कोई तासील नहीं दिया, पिचाई के अकूमत ने तीन तासील है जी, वो सिर्फ सब तासील मन्जूर करवा दे देने का, ताकि कोई उसकी गुलामी से आज़ाद नहीं हो, एक ही तासील हो, एक ही डिश्टिक हो, यहां तक कि हमारा एक एने के सीट उसने लिए खान को शिफ्ट किया, अपनी जाती खान साब पे इल्जाम ये कि पिचावर वाली सीट जब वो इंतिकाब लड़े जीती उसके बाद उनने छोड़ दी, क्या बनू में भी यही होगा कि अगर यहां से सीट जीत जाते हैं तो उसके बाद वो छोड़ देंगे और बनू भर वो नज़र नहीं आई, तो पाकिसान टेही के इनसाफ के जो टाइगर्स हैं खिलारी हैं वो भी आप मौजूदे हैं उसे बात कर लेते हैं, क्या वज़ा है खान साफ से इतनी महबबत कि हम देख रहे हैं कि इतनी धूप में आप लोग रैली इस निकाल के बाहर आगें के वोट खान साब का है, खान सा उसको कटेरे में लाया है, पेला तो ये वज़ा है, दूसरा ये कि हमारे बन्नु का जो वहूर आवाम है, जो आप देखेंगे के समुमात खान के साथ कड़े हैं, ये इस वज़े से हैं कि जो अलफाज हमारा कंडिडेट अदा कर एक फिरावनियत है, असल जो एना फिराव जो बन्नों में उसका नहीं मानेंगे, उसका जो एना उसका सफाया करना था उसके जहन में, लेकिन अलहमदुल्लाह जो हमारा कंडिडेट है, मलक्शममाद खान, जो उसके सामने वो कड़ा है, इस वक्त से उसका खुब है, लोगों को पीचे रखेंगे अबी, पेले जो आ आप मिनसे कर रहे हैं, आपी जो एना लोगों को दड़ी पकड़ते थे, लोगों पे आये तो सही ना, देखा आपने कोई नेट में देखा है, आप देखा है, एक बुड़ा जो एना वो अस्पताल में पड़ा है, उसको उसका दड़ी पकड़ा है, आईसा नहों के मर हैं, और इंटरस्टिंग चीज़ यह है कि इस तरह से खान साब कौमी सम्बली के सीच के लिए अकरम दुरानी से मकाबला कर रहे हैं, उसी तरह से मलिक अद्दान साब का मकाबला भी अकरम दुरानी साब से है, तो इन से पूछ लेते हैं, कितना मुश्किल लग रहा है आप इलीड से हारेंगे, क्योंके लोगों में शौरा गिया है, खान साब ने लोगों को शौर दिया है, उनको सियासी शौर दिया है, खान साब की वज़ा से लोगों को पहचान मिल गई है, लोगों को जानने का वो पहचान मिल गई है, बन्नु के लोग अकरम दुरानी को जानत उन्होंने अपने दोरे वजारत में मस्जित के लिए इलाट शुदा जमीनों को अपने लिए बंदों को इलाट कराई है। उसको रेजिडेंशल और कमर्शल उसमें इलाट किया हुआ है। उनको हान صاحب सादिक और अमीन है। पूरा पाकिस्तान उनकी एक काल पर करोड़ रुबे का चंदा देता है। जबके ये लोग सादिक और अमीन भी नहीं हैं। और जिस चीज़ की ये सियासत करते हैं। इनकी सियासत में ताज़ाद है। ये दिन वे इसलाम का नाम इस्तिमाल करते हैं। मगर हत्म नबुवत जैसे ऐह मसले पर ये कौमी असेम्बली में उनके वोड करते हैं। और चुप रह जाते हैं। ये कहा का इनकी सियासत है। अगर ये इसलाम के अलंबरदार होते तो हत्मिन अबुवत की ये मुखालपत करते हुदर और मुहमत स्लिल्लाओं का जो वहां पे मसला पे शायद उस पर ये इतिजाज करते मगर अफसूस कि जिस तरह हान साब कहते हैं कि मौलाना फजलरामान में एक नतीज है हर अफ़ादात थे जब कोमी असे लेकिन लोग आप लोगों पर भी तनकीद करते हैं कि अगर वो नहीं बोले तो पीपल्स पार्टी और पाकसान तेहरी के इंसाफ किसी ने भी इतिजाज ने किया या तेहरी के इंसाफ ने इतिजाज नहीं किया वो एक अलग बात है इन्हों है कि एक मिनिंस्टे के साथ 5 साल चुब बैड़ जाते हैं और वर में बहुत मज़ा रहा रहा है इनके साथ मकाबला करते हैं हमने इनको डूर कमपै Feld पर मजबूर कर दिया है इनको लोगों के इन लोगों के गाउं दिखाने पर मजबूर कर दिया ए इनको निकले हुए ngày लोगों के जमीन खरीद रहें, मतलब जमीर खरीद रहें लोगों को, इनको वोट कहीं से नहीं मिलने वाला, इनकी नींदे उड़ गई है, खान साब पर लोग इतने मरते हैं यहां बनू में, कि आप 25 जुलाई को देखेंगी, कि हर पॉलिंग स्टेशन पर सिर्फ बल्ला ही अच्छा, जैसे कि खान साब अबने सुने दुबारा भी उ सताप खरने आ रहें तो अकरम साब यह कहते हैं कि उनको तो पोटर की नहीं थे सपोर्टर थी नहीं थे उन्हें ने गाओं में जलसा किया है यहां पर हमें जगह ही नहीं मिल रही है कि हम खान साफ का जलसा कर लें इतना क्राउड होता है अब यहां 40 डिग्री सेंटी ग्रेट की गर्मी ती उसमें लोग आये हुए थे अब आज भी हमारी मिल्टि 45 बनू में इंटरस्टिंग सिचुवेशन यह है कि दो इंतिहाई मजबूत उमीदवारों का मुकाबिला एक खातून कर रही है बलके कह सकते के एक जियाली कर रही है और वो जियाली हमारे साथ पाजूद है सबसे पहले तो अससलाम अलेकूम और बड़ी खुशी हो रही है कि खातून जो है बनू से और वो भी एक जानेब इमरान खान है जो के पीडिया के चैर्मन है और एक जानेब आकरम दुरानी है जो कहते हैं कि मैं 50,000 लीट से कम में जीता भी नहीं हूँ उनका आप मुकाबला करें पहले तो आपको सलाम है वैसे आप अलेकम सलाम और वैल्कम टू बणनु है कि अधिक में बात इहे हैं करें हैं हमक्ऽा है डूरत है कि बनू करें वालेक्रश का इक लिडियटी जो है वह गूर्नल ऑलेक्शन कर रहे है अच्छा ये भी बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है कि यहां से मुस्लिमनिक गनून का तो कोई उमीदवार है भी नहीं है और बाकी भी लोग जो मजबूत उमीदवार हैं उनका मुकाबला करने को तयार नहीं है लेकिन फिर भी आप उनका मुकाबला करी और जिस तरह से आपने बताया के दो जब से आप लोग कवर करके आएं रात बारा मज़े तक आप कैमपेंड करती हैं तो बहसी देख खातून मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है वैसे कोई मुश्किल होती आपको क्यूंके बनूं के बारे में यहां पर कहा जाता है कि खावतीन जो हैं वो ज्यादतर घरों में रहती हैं बापरदा ज्यादा होती हैं तो ऐसे माहूल में मर्दों के शाना बचाना, काम करना, कोई मुश्किल आपको दरपेश है इस स्रिशले में? यह तो जी जाहरी बात है कि मुश्किल तो हर काम में मुश्किल भी नहीं कर सकती और यह है कि लेकिन में अपनी तरफ से पूरी कोशश कर रही हूं और मेरे साथ जो मेरी टीम है, हमारी लेबर वीन जो है, हमारे जो सारे बाई हैं, मेरे हस्बेंट जो है, तो उनकी कोशशों की वज़े से, और उनकी मेहनत की वज़े से, मैं अलहम्दल्ला जी इस मकाम पे हूँ, कि मैं बनू जेसे एरिया में, इस सब मुश्किलात का सामना भी करती हूँ, और इसको होसले के साथ सब कुछ अलोग करती है, पीबल्स पार्टी पे वैसे जितनी भी तनकीद की जाए, एक बात की हमें हमेशा तारीफ करनी परते है, कि पीबल्स पार्टी ने खवाटीन को खास तार पर हमेशा नमाइंदगी दिया है, और हर तबके के लोगों को रुनिंग टिकेट्स भी दी है, अच्छा आप से यह जाना चाहेंगे कि बाकी जो आप, जिन लोगों से आपका मुकाबला है, वो तो बड़ी भरपूर कैमपेन उनकी चल रही है, खान साब एक जलसा करने आना है, बिलावल भुट्टो आ रहे हैं यहां आपको सपोर्ट करने हैं? इन्शालला वो जरूर आएंगे क्योंकि उनकी रेली जो है, वो स्टार्ट है तो इन्शालला वहां से होते होते डियाए हान बनों जरूर आएंगे, अगर वो ना भी आए, कुछी सद्रा ऑश अगर हो गया, अगर वो ना भी आए, तो पीर भी हमारे हो कि रिवाइब लोग हैं, वह मेरे साथ हैं, आवाम मेरे साथ हैं, क्यूंके लेडिस है के यह आपके, कि हम अपनी बेहन कोई सपोर्ट करेंगे, यह सब आवसालाफ़ाएज के लिए बहुत हैं, और वैसे हमारी पार्टी का यह हमारी यह सबसे बढ़कर, बाकि मैं तो बहुत जियाली या वरकर के मुझे तो अपने पार्टी का कोई भी इस तरह वो नेगेटिव कुछ नजर नहीं आता लेकिन यह है कि यह सबसे अच्छी बात जो पीपर्स पार्टी की है वो यह के उसमें हावातीन की एक रिस्पेक्ट होती है उनको एक रिस्पेक्ट की नजर से कर दे के यह साबित कर दिया कि हमारी पार्टी जो है वो मेहनतकर्शों की पार्टी है और वो औरतों के हकोग पे मतलब हर किसम का वोकल तुछ कहना चाहरे थे अपने क्वेस्टिन राइस कि इस हुआले से कि पीपल्स पार्टी या भी बंजाब में तकरीमन यह हो रही है य तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो 2013 के इलेक्शन का भी आपको मुलूम है और इस इलेक्शन का भी आपको हो जाएगा हम यह समझते हैं कि पीपल्स पार्टी स्टिल मेहनतकर्श तबके की एक रिवायत है और अभी तक पाकिस्तान में जैसे मल्क में मेहनतकर्श तबक होता है और तब इनीग होता है सही है बहुत शुक्रिया यहां पर पीपल्स पार्टी की कैम्प में हम मौजूद थे से पहले हमने आपको यह दिखाया कि पाकिस्तान मुस्लिम नी जो नवाज है उनके जो हमायत आफ़ता उमीदवार है और MMA के जो अमीदवार है अक्रम खा कैसी जा रही है पाकिस्तान तेरी के इनसाफ की कैसी कैम्पेंट जा रही है यह भी हमने आपको दिखाया और कुछ इलागे के मसाइल का आहाता भी किया कि यहां पर सड़कें जो है इंफ्रास्ट्रक्टर जो है उसका निज़ाम काफी हद तक तबाह है और सड़के बहुत हैं ढाते हैं ज्यादा हैं लोग घुर्बत के हाथों मजबूर होकर वजह कहता हैं कि दो बी हूप फिरनान आते हैं वो सिर्f और सिर्फ अमीरों को नवासते हैं अमीर पॉलिसी बनाते यहां पर नतायश हैरानगुन भी हो सकते हैं, तब्दीली भी आसकती है, किसी का एहि खाफ भी हो सकता है हमारा यहां से आज बन्नू का सफर होता है खाद्म फिर मिलेंगे आप से अगर आप अपना फीड़ बाक देना चाहें और ये बताना चाहें कि आप किसी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं तो आप हमें लिख भेजिए जीरो ट्रिबल ट्री वन नाइन टू 0356 पे अपना नाम अपने शेहर का नाम और वो जमा जिससे आप सपोर्ट कर रहे हैं उसका नाम लिखकर हमें भेज दीजिए अपने ख्याल रखेगा अलाहाफिज